पाथ 18 वर्तनी संबंधी अशुद्धी शोधन भाशा शब्द संस्क्रित की भाजधातु से बना हुआ है, जिसका अर्थ है बोलना। हम मुँसे जो भी ध्वनी निकालते हैं वह भाशा नहीं कहलाती क्यूंकि सार्थक ध्वनियों के उच्चारण को ही भाशा कहते हैं। जो भाशा बूली तथा लिखी जाती है वही मानक भाशा कहलाती है। मानक भाशा में शब्दों के शुद्ध उच्चारण तथा शुद्ध वर्तनी का प्रमुक स्थान है। साधारन तोर पर उच्चारन की अशुद्धी के कारण वर्तनी की अनेक अशुद्धिया दिखाई पड़ती हैं। उच्चारन तथा वर्तनी संबंधी अशुद्धियों के कुछ प्रमुक कारण इस प्रकार हैं। भारत के विभिन प्रांतों में रहने वाले लोग हिंदी शब्दों का उचारण अलग-अलग धंग से करते हैं। इस प्रकार अनेक अशुद्धियां हो जाती हैं। ये सारे अशुद्धियां बारंबार शुद्ध उचारण करवा कर दूर की जा सकती हैं। कुछ लोग ज़ तथा फो के उचारण करते समय गलती करते हैं। जैसे गज और गज के उचारण तथा अर्थ में काफी अंतर हैं। फल और फूल का उचारण फल फूल की तरह करना अ अनुस्वार और अनुनासिक ध्वनियों के उच्चारण एवं लेखन में साबधानी बरतनी चाहिए। जैसे हंस को हंस के रूप में लिखना या उच्चारण करना अशुद्ध है। इसी प्रकार हंस को हंस लिखना या बोलना भी अशुद्ध है। भाषा का सम्यग्यान न होने की कारण लोग अत्यधिक को अत्याधिक अत्वा पारिवारिक को परिवारिक बोलते एवं लिखते हैं। अहिंदी भाषी लोग अपने द्यानिक जीवन में हिंदी का प्रयोग न करने की कारण कुछ लिंग संबंधी गल्तियां करते हैं। जैसे मेरा आँख में कुछ गिर पड़ा है, मेरी आँख में कुछ गिरा है, इसका शुद्ध रूप है. वर्तनी लिपी के चिन्धों को व्याकरण के नियमानुसार क्रम से लिखना वर्तनी कहलाता है. वर्तनी संबंधी अशुद्धियां और उनके शुद्धरूप। स्वर संबंधी अशुद्धियां। अशुद्ध शुद्ध। अकाश आकाश। आधीन अधीन। अत्यधिक अत्यधिक। कवी कवी। कृती कृती। परिक्षा परिक्षा। मुनी मुनी। रिवाज आसू, आसू, अलोचना, आलोचना, सबताहिक, साकताहिक, इतिहासिक, एतिहासिक, अतिथी, अतिथी अनुस्वार अनुनासिक संबंधी अशुधियां, अशुध, शुध, गूँज, गूँज, बास, बास, मा, मा, अंगूठी, अंगूर, अंगूर, अंबा, अंबा, मांस, मांस, कुवा, कुवा, गंगा, गंगा, अंकुर, अंकुर विसर्ग संबंधी अशुधियां अशुध शुध प्रात प्रातः अधुपतन अधापतन अतह एव अत एव निसंदेह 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 व्यंजन संबंधी अशुधियां, अशुध्ध, शुध्ध, सधक, सडक, पढाई, पढाई, चड, चड, इकट्था, इकट्था, रिचा, रिचा, परणाम, प्रणाम, रितु, रितु, मेंधक, मेधक, गाडी, गाडी, कारिकर्म, कारिक्रम, सन्रपक, संपर्क, ब्रम्ह, ब बुद्धी, बुद्धी, जमुना, यमुना, परिच्छा, परिक्षा, लक्ष्मन, लक्ष्मन, किरन, किरन, प्राकृती, प्रकृती, राणी, राणी, जग्य, यग्य, अमानक रूप सम्मंधी अशुधियां, अशुध, शुध, कुत्ता, कुत्ता, ब्राम्हन, ब्राम्हन, पक, पक्का, मिटी, मिटी, उधार, उधार, विद्वान, विद्वान, पता, पता, ब्रम्हा, ब्रम्हा, लट्टू, लट्टू, द्वितिय, द्वितिय, विध्या, विध्या, बुधी, बुधी, कुछन्य अशुधिया, अशुध, शुध, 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 शम्षान, सन्यासी, सन्यासी, अनुग्रहित, अनुग्रहित, अनुसुया, अनुसुया। आउदोहराएं, लिपिके चिन्धों को व्याकरण के नियमानुसार क्रम से लिखना वर्तनी कहलाता है।